हेलो दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Bharat Benz 1617 R M D T B S six truck के बारे में। दोस्तों ये ट्रक इंडिया में बहुत ज़्यादा पसंद किया जा रहा है और बहुत सारे कस्टमर्स इस ट्रक को लेके बहुत सारा मुनाफा कमा रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले ऐसे ही वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे। साथ साथ आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, जिससे आपको Bharat Benz 1617R M D T B S six के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इसके इंजन के बारे में। इसमें आपको four D three four I engine लगा के दिया जाता है, जो कि आपको 125 किलोवाट की पावर देता है 2500 आरपीएम में। इस इंजन का मैक्सिमम टॉर्क 520 न्यूटन मीटर रहता है, जो कि आपको 1500 आरपीएम में मिलता है। दोस्तों ये जो इंजन रहता है ये चार सिलेंडर का इंजन रहता है और ये उनतालीस सौ सीसी का डिस्प्लेसमेंट आपको देता है। ये इंजन अभी 2021 में बी एस सिक्स कंप्लायंस के साथ आता है। दोस्तों बात करें इसके गियर बॉक्स के बारे में, तो इसमें आपको improved G eighty five gear box लगा के दिया जाता है, जिसमें आपको सिक्स फॉरवर्ड और एक रिवर्स गियर मिलता है। दोस्तों ये मैकेनिकल सिंक्रोमेश गियर बॉक्स रहता है, इसमें आपको सिंक्रोमेश देख गियर्स देखने को मिलेंगे। अगर मैं बात करूं क्लच की, तो इसमें आपको single dry plate hydraulic clutch मिलेगा, जिसको ऑपरेट करना ड्राइवर के लिए बहुत ज़्यादा ईजी रहता है। दोस्तों इसके क्लच का डायामीटर तीन सौ बासठ एम एम रहता है। दोस्तों इसमें फ्रंट में आपको I F six point zero axle लगा के दिया जाता है और रियर में आपको M S one four five axle लगा के दिया जाता है। दोस्तों ये आपको five point five seven, six point one seven की एक्सल रेशियो में मिल जाता है। अगर बात की जाए इस गाड़ी के डायमेंशंस के बारे में, तो इसका व्हील बेस आपको इक्यावन सौ एम एम, उनसठ सौ एम एम और सड़सठ सौ एम एम में मिल जाता है। आपको इन सब व्हील बेस में स्लीपर कैबिन देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करूं इसके लोडिंग स्पेन के बारे में, तो इसमें आपको 20 फीट, 24 फीट और 31 फीट का लोडिंग स्पेन मिलता है। दोस्तों इस ट्रक की लेंथ भी इसी तरह आपको तीन तरह की लेंथ मिलती है, छियासी सौ एम एम, अठानवे सौ पंद्रह एम एम, ग्यारह हज़ार नौ सौ पचानवे एम एम। ओवरऑल विड्थ की बात करूं तो सारी गाड़ियों में आपको सेम ओवरऑल विड्थ देखने को मिलेगी। ये आपको मिलेगी तेईस सौ पैंतीस एम एम की। ओवरऑल हाइट भी आपको सेम देखने को मिलेगी, लगभग आपको छब्बीस सौ एम एम की हाइट यहाँ पर देखने को मिलेगी। दोस्तों अगर बात की जाए इसकी मिनिमम ग्राउंड क्लियरेंस की, तो इसमें आपको 270 एम एम का मिनिमम ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। अब मैं आपको बताता हूँ वेट कैपेसिटी के बारे में। इस गाड़ी का ग्रॉस व्हीकल वेट सोलह हज़ार दो सौ के जी रहता है। इसमें आप लगभग 10 टन का पेलोड लेके जा सकते हैं। दोस्तों अब हम बात करेंगे इसके चेसिस फ्रेम, सस्पेंशन और टायर्स के बारे में। इसमें फ्रंट में आपको मल्टी लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन लगा के दिया जाता है और रियर में भी आपको मल्टी लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन लगा के दिया जाता है, जिससे गाड़ी की लोड लेने की क्षमता बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। दोस्तों इसमें सस्पेंशन में लीफ स्प्रिंग के साथ यहाँ पर आपको एंटी रोल बार भी लगा के दिया जाता है, जिससे सस्पेंशन और ज़्यादा मजबूत हो जाता है। अगर बात की जाए इसके ब्रेक्स के बारे में तो इसमें आपको न्यूमेटिक ब्रेक्स देखने को मिलेंगे, यानी कि एयर ब्रेक्स आपको देखने को मिलेंगे। इसके साथ इसमें एबीएस भी लगा के दिया जाता है। दोस्तों, फ्रंट में आपको यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इसके टायर्स के बारे में तो इसमें आपको रेडियल टायर्स लगा के दिए जाते हैं। टेन आर ट्वेंटी के रेडियल टायर्स आपको इस गाड़ी में देखने को मिलेंगे। दोस्तों, इसमें आपको हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग लगा के दिया जाता है, जिसके कारण ड्राइवर के लिए बहुत ज़्यादा थकान का सामना नहीं करना पड़ सकता और ड्राइवर बहुत लंबी डिस्टेंस में आराम से गाड़ी को ड्राइव कर सकता है। दोस्तों, अगर बात की जाए इसके फ्यूल टैंक के बारे में तो इसमें आपको 215 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलेगा। वहीं जो एड ब्लू टैंक रहता है, इसमें आपको तैंतालीस लीटर कैपेसिटी का एड ब्लू टैंक देखने को मिलेगा। दोस्तों, इसका जो बैटरी का वोल्टेज रहता है, आपको 24 वोल्ट की बैटरी इसमें देखने को मिलेगी और जो बैटरी की कैपेसिटी रहती है, ये 100 एम्पियर आवर्स की कैपेसिटी रहती है। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा इस ट्रक के Mileage और प्राइस के बारे में। सबसे पहले बताता हूँ इस ट्रक का Mileage. दोस्तों बी एस सिक्स में BharatBenz 1617R लगभग आपको छः से सात किलोमीटर पर लीटर का Mileage दे रही है। ये जो Mileage रहता है गाड़ी का, ये बहुत सारी कंडीशंस पर डिपेंड करता है, गाड़ी को कैसे ड्राइव किया जा रहा है, कौन सी रोड पर ड्राइव किया जा रहा है, गा, गाड़ी को ड्राइव करने वाला ड्राइवर कैसा है और गाड़ी का मेंटेनेंस कैसे मेंटेन किया जा रहा है, तो Mileage थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ इसके प्राइस के बारे में। दोस्तों, ये गाड़ी आपको 22.22 लाख से 23.10 लाख तक मिल जाती है। ये जो मैंने आपको प्राइस बताया, ये एक्स शोरूम न्यू दिल्ली का प्राइस बताया। अगर आपको एग्जैक्ट या ऑन रोड गाड़ी का प्राइस पता करना है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने नियरेस्ट भारत बेंज के शोरूम में विजिट कर लीजिए, जिससे आपको गाड़ी का एग्जैक्ट या ऑन रोड प्राइस पता चल जाएगा। दोस्तों, आपको ये video कैसा लगा आप मुझे comment सेक्शन में बताइए। साथ साथ आपको अन्य किसी मॉडल का ऐसा ही video चाहिए तो वो भी आप मुझे comment सेक्शन में लिख सकते हैं। video को देखने के लिए धन्यवाद।